हेलो स्टूरेंट मैं कुशल सर्मा आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुशल क्लासेज तो देखिए क्लास 12 के 6 चैप्टर जो की लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा आप वहां से जाकर उसको देख सकते हैं तो चलिए आगे के जो कोशन से इस एकसर साइज को कंप्लीट करने की प्रोसेस को कंटिन्यू करते हैं तो देखिए कोशन नमबर एट से स्टार्ट करते हैं एट कोशन क्या है function is modulus of x-4 हमें ये प्रूव करना है कि that function is continuous function और किसी कोई particular point ही बात नहीं हो रही है that means कि हमें हर जगे continuous दिखाना है तो सबसे पहला काम क्या कर लेते हैं modulus का वही कि वही इसको simplified form में बना लेते हैं है ज्यादा better रहता है हमारे लिए तो क्या तरीका बताया गया था कि अंदर जो function है उसको हम क्या गरें is equal to 0 रखें और वहां से क्या निकाले x की value ठीक है तो that means कि जो x है वो किस पर separate होगा वो separate होगा is 4 पर है ना अब जो equal to के sign के बात बचे वो आप किसी पर भी लगा सकते हैं हम greater के sign के साथ लगा लेते हैं ओके अब उसके accordingly हमें सोचना है कि x के value अगर 4 से छोटी है तो function कैसा result देगा positive और negative यस negative तो हम इसके आगे एक और minus sign लगा दें क्योंकि उस negative को positive बनाना है लेकिन अगर x के value 4 या 4 से greater है तो वैसे बात है negative तो नहीं आएगा negative नहीं आएगा तो हमें modulus का sign हटाकर अलग से उसका sign change करने के जरूरत नहीं होगी है तो अब यह देखिए 4 x less than 4 function जो है वो function कैसा है यहाँ पर function एक polynomial form में है ना which is a polynomial function and hence क्या होगा continuous होगा right and 4 x greater than 4 function कैसा है अब भी function क्या है एक polynomial function है और उस situation में वो फिर से क्या रह जाएगा continuous रह जाएगा यानि कि किस की बारी रह गई at x is equal to 4 पर काम करने के बारी रह गई तो ऐसे situation में अब पहले हम exact value find out कर लें so at x is equal to 4 equality यहाँ है तो function यह use होगा that means कि 4 minus 4 is equal to 0 left hand limit लेकर चले limit x tends to 4 negative और left के लिए function कौन सा काम करेगा that one हैना अब change करते हैं as tends to 0 यहाँ क्या जाएगा 4 minus h minus 4 हैना substitution कर दे तो देगे 4 minus 4 0 और 0 negative time 0 ही रहेगा तो अभी तक तो equality आ रही है that means कि हमें अब right hand limit पर भी काम करना है हैना तो right hand limit लेकर चले limit x tends to 4 positive इसमें function कैसा है x minus 4 तो conversion करते हैं as tends to 0 यहाँ क्या हो जाएगा 4 minus h minus 4 फिर से substitution कर देते हैं तो overall result फिर से हमारे पास 0 ही आ रहे हैना तो हमने क्या देखा here कि जो exact value है जो left hand limit है और जो right hand limit है सभी आपस में कैसे आ रही है equal therefore जो function है is continuous at x is equal to 4 है ना 4 पर भी continuous है लेकिन वो तो 4 से less वाले के लिए भी continuous था और उसे greater वाले के लिए भी continuous था तो overall हम क्या बोल सकते हैं तो therefore function is continuous at everywhere right तो यह था आपका question number 8 करें रहा है चलिए next करते हैं ninth question ninth question में हमारे पास इस बार दो modulus है है ना तो चलिए note out करते हैं और फिर इसको भी simplify करेंगे function कैसा है भाई modulus of x plus modulus of x minus 1 ओके तो अभी देखिए कि एक modulus के अंदर की value को is equal to 0 रखेंगे तो यहां से तो x के value 0 आ रही है और यहां से x के value के आएगी 1 आएगी है ना यानि कि जो function है वो function हमें 0 और 1 के वज़े से separate हो रहा है तो 0 से smaller के लिए काम करते हैं और x less than 0 ठीक है तो देखिए 0 से चोटी value इसमें रखेंगे तो कैसा आएगा result negative नेगिटिव आए तो modulus अटाकर एक और minus लगाना पड़ेगा है ना इसमें भी 0 से चोटी कोई value रखते हैं लाइक minus 1 रखा तो minus 1 minus 1 minus 2 वो भी negative आ रहा है that means कि इसका modulus open करके भी हमें क्या लगाना पड़ेगा एक minus अब overall इनको combine करते है minus x और minus x minus 2x है ना और यह minus minus plus 1 what it अब किसके लिए गाम करें 0 से 1 के लिए गाम करते हैं और greater than 0 but less than 1 है ना तो अब 0 से बड़ी और एक से चोटी कोई ऐसी value सोचते हैं like 0.5 consider कर लें जो कि एक फिलाल positive value है है ना क्योंकि इस interval में सारे के सारे value जो है वो positive रहनी है तो इसमें जब हम रखेंगे तो result positive रहेगा that means की modulus का sign हटा कर कोई भी change करने की जरूरत नहीं है है ना लेकिन इसमें जब हम एक से छोटी छोटी कोई value रखेंगे लेकिन 0 से बड़ी है तो ओवेसी बात है यहां से result कैसा आएगा negative आएगा है ना तो इस negative को positive बनाने के लिए क्लिए क्या करना पड़ेगा एक minus लगाना पड़ेगा तो इस बार हमने क्या गिया एक्स माइनस एक्स जो की खतम हो गया लेकिन माइनस माइनस पलस वन बचता है दाट मेंस कि इस इंटरवल के लिए function कैसा बन रहा है वन अब बात करते हैं greater than one की है ना यानि की इस पार्ट के लिए तो इसमें function देखे ये भी positive रहेगा और एक से बड़ी कोई भी value में से एक गटा होगे तो result positive यान है ना तो दोनों के modulus हटा कर हमें कोई भी sign change करने के जुरूरत नहीं पड़ी है अब बात रह गई हो क्या है continuous है ओके सो देखे 4 x less than 0 less than 0 के लिए function कैसा है इसको complete नहीं करने वाले हैं बस वह आपको mention करें यह कैसा function है एक polynomial function है polynomial है तो क्या होगा continuous होगा है ना for that interval जोकी 0 और 1 के बीच का है इसमें function कैसा है इसमें function one और यह function कैसा है एक ये एक constant function है है ना और वो भी कैसा होता है एक continuous function होता है 4x greater than 1 इसमें function कैसा है ये है भई 2x minus 1 के equal और ये भी क्या है एक polynomial function और polynomial है तो ये भी क्या हुआ एक continuous function बन गया है ना तो अब कौन से दो point रहा गए 0 and 1 so at पहले हम 0 पर काम कर लें किसी पर भी कर सकते हैं से कोई खास compulsion नहीं है so पहले exact value निकालेते है add 0 तो 0 की equality हमने इधर consider की है तो यहां तो function कैसा है 1 के equal है तो अब 0 के left and limit पे काम करते है तो 0 के left में कौन सा काम करेगा ये function करेगा minus 2x plus 1 so limit x tends to 0 negative minus 2x plus 1 convert करते हैं as tends to 0 क्या हो जाएगा 0 minus h plus 1 अब substitution कर दे 0 minus 0 plus 1 तो ये तो पूरा हिस्सा 0 बन जाएगा 0 में add एक add करेंगे तो एक ही आना है तो result दोनों का अभी तक तो same आ रहा है that means कि अब हमें right hand limit पर भी काम करना है so right hand limit लेके जलते हैं limit x tends to 0 positive और इसमें function देखिए 0 से बड़ा यहाँ पर यह ही है sorry 1 बन रहे है ना so अब क्योंकि constant है तो constant में अलग से हमें limit पर ज़्यादा काम करने की ज़रूरत नहीं है तो हमने क्या नोटिस किया कि यहाँ exact value left hand limit and right hand limit सभी क्या आ रही है equal आ रही है therefore जो function है वो क्या हो गया is continuous continuous किस पर at x is equal to 0 पर continuous है ना अब किस की बारी है अब बारी है इस 1 की तो 1 पर भी लेके चलते हैं at x is equal to 1 पर निकालें तो देखिए equality हमने यहाँ consider किया है तो इसमें 1 रखें तो 1 ही रहना है क्योंकि function हमारा 1 है left hand limit लेके चलते हैं और right hand limit भी दोनों का function एक साथ note out कर लेंगे अब क्योंकि हम 1 पर काम करें तो 1 negative और right पर काम करें तो उसके 1 positive हो जाएगा अब देकि एक से छोटे के लिए function कैसा है 1 है और एक से बड़े value के लिए 2x minus 1 function है तो यहाँ पर left hand limit के लिए तो 1 हो गया और यहाँ पर हो गया 2x minus 1 अब constant के लिए मिट तो आपस constant यह आएगी और इसके लिए पहले इसको convert कर लेते है तो 1 plus h हो जाएगा और minus 1 हमारे पास already है अब substitution कर दें 1 plus 0 minus 1 तो यह देखिए हमारे पास तीनों ही result equal आ रहे है here function की जो exact value है and the left hand limit है और जो right hand limit है सभी क्या आ रही है equal आ रही है therefore जो function है वो function क्या है is continuous किस पर continuous है at x is equal to 1 पर तो देखिए हमने 1 पर continuous दिखाया 0 पर continuous दिखाया हमने 1 से greater 0 और 1 के बीच में और 0 से less सभी के लिए continuous दिखा दिया that means कि जो function है हम overall क्या बोल सकते है therefore the function is continuous everywhere right ठीक है तो यह था आपका question number 9 ओके next भी prove करने वाला है कि prove that the sin x function is continuous आपको एक theorem दिखाया थी cos x से related बिल्कुस सेम वे में हमें यह करनी है जैसे उस चोरम में किया हुआ था बिल्कुस से आपको उस वक भी बताया था जहां जहां को से उसको की जगे हमें सिर्फ क्या करना है sign substitute करना है तो यह थी हमारे पास the cosine function is continuous और इसके निचे रिमार्क में नों देरे रहे अपका भी sign और tangent function भी क्या होते हैं continuous ही होते हैं तो इसी तरह से हमें हमारे जो क्या है sign function है उसको continuous प्रूव करना है ठीक है so question number क्या था ही भाई यह I think 10 चेक कर लेते हैं yes question number 10 तो देखे function क्या है function है sign x लेकिन अब बात आगए भाई यहां पर कि function जो है या variable जो है वो separate कहा हो रहा कुछ भी नहीं पता हमें तो ऐसे situation में हम एक number कुछ भी let कर लेते हैं a माल लेते हैं जैसे उस theorem में भी था ठीक है let next में कर लेते हैं चलिए let a be any real value हमें a पर continuity दिखानी है अगर हम a पर continuity दिखा देते हैं तो a तो real number है है ना that means कि वो सभी infinite points पर भी क्या होगा continuous होगा okay so इसकी exact value find out करें तो क्या हरी है sine of एक equal आरी है अब इसकी जो approximate value है वो कैसे निकालेंगे limit से ही निकालेंगे और यहाँ पर function कैसा है sine x अब देखिए जो आपको वैसे theorem में भी बताया था कि lact or right वाले तरीके से आप करना चाहें तो वो आप पर depend करता completely वरना अब simple से limit की property को ऐसे apply करोगे तो अब भी आप यही notice करोगे कि भी देखिए substitution से हमारे पास वापस से क्या आ रहा है sine a ही आ रहा है है ना that means a जो exact value है और जो approximate value है दोनों ही आपस में क्या रही है equal रही है यानि कि जो function है function कौन मतलब sine x वो क्या है is continuous continuous at everywhere simple इसी तरह से अगर tangent आ जाता है तो tangent को हम use कर ले सकते हैं अब देखिए बिल्कुल यही question हमें 11th question में भी use करना है 11th question में क्या है कि भाई में discuss करनी है continuity गो लेकिन कि sine x plus cosec की या sine x multiply cosec की तो एक theorem हम पढ़कर आये थे algebra से related कि दो continuous function है तो उनका जो addition होगा और उनका जो product होगा वो भी क्या होगा continuous होगा that means कि 11th question को prove करने के लिए माली जे first part है function क्या है sine x plus cosec clear है हमें सबसे पहले क्या दिखाना पड़ेगा जो sine x function है और cosec function है इन दोनों को अलग-अलग हमें continuous पहले दिखाना पड़ेगा माली दिए हमने इसको क्या कर लिया let कर लिया इनको अलग-लग नाम दे देते हैं जैसे इसको f1 x और इसको f2 x बोल देते हैं और इसको हमने यहीं terminate कर दिया और फिलाल अब हम इसको लेकर चल रहे हैं सिर्फ f1 x को जो कि क्या है sine x function है तो अब हम इसको 10th question के accordingly क्या प्रूव करेंगे sine function को continuous प्रूव करेंगे ठीक है in the same way फिर हम किसको लेकर चलेंगे f2 function को लेकर चलेंगे जो कि क्या है cosex function है और उसको भी हम इसी तरह से क्या प्रूव करेंगे continuous जो कि आप theorem से भी pick out प्रूव कर सकते हैं ठीक है फिर अब हम लेकर चलेंगे we know that the sum of two continuous functions is also continuous है ना therefore जो function हमारे पास sine x plus cosex बनेगा वो भी क्या होगा is also continuous ठीक है तो ये था मारा 11th question यानि कि आपको ये और ये पहले continuous दिखाने पढ़ेंगे बिल्कुल same way में आप इसका जो second part ये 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 आपका first part हो गया और second part में आपको यहाँ पर sum के replacement में क्या दिखाना है यहाँ sum के replacement में दिखाना है product we know that the product of two continuous function is also continuous therefore the function हमारा क्या बनेगा उसमें product का दे रखा था है ना कि भाई sin x multiply cos x वो भी क्या होगा is also continuous होगा है ना ये था अपना 11th that means कि 11th question के दोनों part क्या होंगे continuous ही होंगे ये देखिए ओके so last question last question आप note किजिए so that the function that one is continuous ये कैसा function है तो ये actually composition function है जो कि फिलहाल cbsc board ने exclude किया हुआ है slavus से ओके फिर भी हम try करते हैं देखिए function क्या है function था हमारे पास modulus of cosec modulus of cosec ठीक है तो ये जो function है ये function actually दो अलग-लग functions के combination से बना है तो महान लीजिए हम यहाँ पे let कर रहे हैं क्या एक gx function माल लेते हैं इसको cosec को and hx function माल लेते हैं किसको modulus को देखिए modulus एक अलग function है और अंदर जो cosec वो एक अलग function है है ना तो एक हमारे पास composition function होता है h of g of x तो यह काम कैसे करता है यह काम करता है h of g of x यानि कि x की जिसके नजदीक आप ऐसे धियान रगते हैं x जिसके नजदीक है x पहले उस पर काम करेगा फिर वहां से जो result आएगा वो result फिर किस पर काम करेगा h पर काम करेगा ठीक है अब यह देखिए g x कैसा है g x cos x जैसे फिर h function कैसे काम कर रहा है h function काम कर रहा है उसके variable का जो part है वो modulus के अंदर चला जाता है तो ऐसे यहाँ पर यहाँ इसके variable की जगह कोन है cos x है तो यह modulus के अंदर यहाँ पर separate हो जाएगा यानि कि composition function इस तरह से काम करता है ठीक है तो अब हमारा जो काम रहेगा इस question को continuous दिखाने के लिए वो क्या रहेगा हमें इस cos function को भी continuous दिखाना पड़ेगा जो हम already theorem में continuous कैसे दिखा है I don't think कि आपको बताने के जोट पड़ेगी x की value 0 पर separate हो रहे है तो 0 से greater और lower पर दो लग-लग function बन रहे है less than के लिए तो minus x बन जाएगा और greater than के लिए plus x बन जाएगा तो यह function भी आप note करोगे कि यह भी क्या होगा continuous होगा और course function भी क्या होगा continuous होगा फिर finally जैसे हमने 11th question में यह जो line लिखी थी इधर बिल्कुल same इसी तरह से ही एक line लिखनी है we know that the composition of to to continuous functions is also continuous ठीक है therefore यानि कि यह जो function है जो कि cosine function और modulus function से मिलकर बना है is also continuous ठीक है यानि कि आपको इस एरिये में is course और modulus इन दोनों function को continuous देखाना है पहले ठीक है उसके बाद फिर हम यह line लिखकर इसको so कर सकते हैं ठीक है तो यह थी आपकी continuity पर based exercise so I hope आपको यह दोनों exercise जो है वो समझ आई होंगी तो अगर किसी तरह का कोई doubt है तो comment box में आप मुझे mention जरूर करें या आपको बड़े अच्छे समझ भी आई है तो भी आप comment करके जरूर बताएं positive negative दोनों ही comments जो है वो जरूर mention करें content अच्छा लगा है click the like button and share the video with your classmate and अगर आप new है channel पर तो please subscribe the channel thank you